मौजूदा समय में फोर्स मोटर्स के पोर्टफोलियो में तीन डोर गुरखा है, जो सीधे Mahindra Thar को टक्कर देती है। लेकिन अब कंपनी इसके पाँच डोर वर्जन को लॉन्च करने जा रही है। पाँच डोर force gurkha कंपनी का नया फ्लैगशिप मॉडल होगा। इसकी लॉन्चिंग करीब मानी जा रही है क्योंकि कंपनी ने डीलर स्टाफ ट्रेनिंग भी शुरू कर दी है। तीन डोर थार के मुकाबले पाँच डोर force gurkha ज़्यादा प्रैक्टिकल नज़र आती है। हालाँकि, महिंद्रा भी थार के पाँच डोर वर्जन को लाने की तैयारी में है। नई पाँच डोर force gurkha का इंटीरियर ट्रैक्स क्रूजर के जैसा लगता है। एक वीडियो में नई force gurkha को दिखाया गया है, जिससे इसके बारे में ज़्यादा जानकारी मिलती है। पाँच डोर force gurkha में जी क्लास से प्रेरित डिज़ाइन मिलता है, जो बहुत लोगों को आकर्षित करता है। इसकी ऊंचाई के कारण रोड प्रेजेंस अच्छी है। ऑफ़ रोडिंग के लिए कुछ मामलों में इसे थार से बेहतर माना जाता है क्योंकि इसमें आगे और पीछे एमएलडी मैकेनिकल लॉकिंग डिफरेंशियल मिलता है। नए स्पाई शॉट से पता चलता है कि पाँच डोर वाली force gurkha तीन डोर वाले वर्जन के समान लेआउट में आती है। बदलावों की बात करें तो इसमें पीछे की विंडो के लिए पावर बटन मिल जाते हैं, जो पिछले दरवाजों पर हैं। फ्रंट डोर विंडो कंट्रोल अभी भी सेंटर कंसोल पर है। पाँच डोर force gurkha को दूसरी और तीसरी दोनों रो में कैप्टन सीटों के साथ छह सीटर लेआउट में भी पेश किया जा सकता है। इसके अलावा दूसरी रो में बेंच और तीसरी रो में कैप्टन सीट के साथ सात सीटर लेआउट में भी आएगी। इतना ही नहीं, नौ सीटर ऑप्शन के लिए इसमें थर्ड रो में जंप सीटें भी दी जा सकती है। वर्तमान में तीन दरवाजे वाली गुरखा की कीमत चौदह दशमलव सात पाँच लाख रुपये है। लोअर स्पेक पाँच डोर गुरखा की कीमत तीन डोर गुरखा के आसपास या उससे भी कम हो सकती है। टॉप स्पेक पाँच डोर गोरखा की कीमत पंद्रह दशमलव पाँच से सोलह लाख रुपये हो सकती है। यह आगामी पाँच डोर Mahindra Thar और पाँच डोर मारुति सुजुकी जिमनी को टक्कर देगी।